बच्चे भगवान का दिया सबसे खुबसूर तौफा है लेकिन किसी ना किसी कारण कई महिलाएं सुख से वन्चुत रह जाती हैं लेकिन अब साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है जिससे हर महिला मा बनने का सुख प्राप्त कर सकती है इनी तक्नीक में से एक है IVF यानी टेस्ट्यूब बेबी तक्नीक बता दे कि आज ही के दिन यानी 6 अगस 1986 को भारत में पहले टेस्ट्यूब बेबी का जन्व हुआ था चलिए हम आपको बताते हैं यह तक्नीक महिलाओं के लिए कैसे मददगार है IVF यानी टेस्ट्यूब बेबी तक्नीक एक इन विट्रो फर्टिलाइजेशन है जिसमें महिलाओं के गर्भशे में दवाईयों वा इंजेक्शन दुआरा सामाने से ज़्यादा अधिकंडे बनाये जाते हैं बाद में सरजरी के माध्यम से अंडो को निकाल कर प्रयोग शाला में कल्चर डिश में तयार पती के शुक्रणूओं के साथ मिला कर निशेचन के लिए लैब में इसे दो या तीन दिन रखा जाता है फिर जांच के बाद इसे बने भूण को वापिस महिला के गर्भ में इंप्लांट किया जाता है अब बताते हैं आईवीफ और सरोगेसी में क्या फर्क है आईवीफ में अंडे को महिला से खटा किया जाता है और भूण पैदा होने से पहले शुक्राणूओं को उसके पती से लिया जाता है और मा के गर्भशय में डाला जाता है जबकि सरोगेसी का मतलब होता है किराय की कोक इसमें किसी दूसरे इस्तिर की कोक में अपना बच्चा पालना होता है जिसे सरोगेट मदर भी कहती है इसमें शुक्राणूपती से आ सकता है वहीं अंडा किसी और द्वारा भी दान किया जा सकता है आम लोगों की तरह बॉलिवुड और होलिवुड में ऐसे कई सलेप्स हैं जिन्होंने संतान के लिए सरोगेसी या आईवेफ तकनीक अपनाई आमिर खान और किरन राओ आमिर खान और उनकी पतनी किरन राओ ने भी आईवेफ का सहरा लिया था इसी तकनीक से उनका बेटा आजाद पैदा हुआ बेटे के जन्म के समय आमिर ने कहा था कि ये बच्चा उनके लिए बेहद खास है क्योंकि इसके जन्म के लिए उन्होंने कई दिक्कतों का सामना किया और लंबा इंतजार भी किया बॉलिवुड एक्टर शारुख खान का बेटा अबराम सरुगेसी के जरिये पैता हुआ है अबराम अक्सर पापा शारुख के साथ स्पोर्ट होता रहता है शारुख के दो बच्चे आरियन और सुहाना भी है सोहिल खान और सीमा सचदेव सल्मान खान के भाई सोहिल खान के पत्नी सीमा को दूसरा बच्चा पैदा करने के लिए सरुगेसी का सहरा लेना पड़ा 2011 में उनके बेटे योहान का जन्ब हुआ सेलिन डियोन हॉलिवर्ट सिंगर सेलिन डियोन ने अपनी फैमली को बढ़ाने के लिए आईवीएफ का सहरा लिया 2011 में उनके पहले बेटे का जन्म आईवीएफ के ज़री हुआ था वहीं दूसरे का भी इसी टेक्नीक से हुआ एकता कपूर तीवी की कुईन एकता कपूर भी सरोगेसी के द्वारा मा बनी एकता एक बेटे की मा है और उन्होंने अभी तक शादी नहीं की